नमस्कार भाइयों। भाइयों जो आज वीडियो बना रहे हैं वो बना रहे हैं भाइयों अपने ट्रैक्टर के जो है फ्रंट टायर आज चेंज करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि फ्रंट टायर तो पहले ही चेंज है, बट भाइयों आज जो है थोड़े से काम ऐसे थे जो इन टायरों के साथ नहीं कर सकते थे, तो इन टायरों को आज चेंज कर देंगे और आपको पूरी कंप्लीट वीडियो दिखाएँगे। जब पहले भाइयों ये टायर डाले थे तो जब जल्दबाजी में टायर डाल दिए थे तो वीडियो नहीं बना पाए, तो आज आपको पूरी कंप्लीट वीडियो दिखाएँगे भाइयों टायर चेंज की और इसमें क्या क्या सुधार हो गया भाइयों ये टायर डालने से मैं आपको मैं वो भी दिखा देता हूँ। तो भाइयों जैसे आप टायर देख सकते हैं, ये अपना डेढ़ फुट चौड़े जो है टायर हैं ये, इनका आपको मैं नंबर भी दिखा देता हूँ। देखो भाइयों इकतीस एक्स पंद्रह पॉइंट पचास एक्स पंद्रह, मतलब भाइयों जो इसकी रिम है वो आगे सोलह इंच आते हैं, ये पंद्रह है भाइयों, ठीक है जी। और बाकी भाइयों डेढ़ फुट चौड़े हैं। अब आपको मैं भाइयों यहाँ से दिखा सकता हूँ। यहाँ से भाइयों आपने जिन भाइयों ने मेरे पुरानी वीडियो देखी थी, अंदर जो है प्लेट यूज़ करके जो है अपना टायर लगाने पड़ते हैं। अब बिना प्लेट के भाइयों देख लो उतना ही स्पेस बचा हुआ है। यहाँ पर देख लो भाइयों, मुझे जो है भाइयों हब और रिम के बीच में जो भाइयों एक प्लेट लगानी पड़ती थी, अब वो भी भाइयों इन रिमों की वजह से जो है अपना निकाल दी। और भाइयों टायर भी जो है पहले इतने नहीं चढ़ पाते थे, अब जो है एक एक चूड़ी बाहर आ गई। अब भाइयों मैं आपको इन्हें चेंज करने की एक छोटी सी चीज़ और दिखाता हूँ जो मैंने स्पेशल इन टायरों के लिए बनवाई है भाइयों। ये देखो भाइयों, ये टैमी जो है मैंने खुद तैयार करवाई है अपना इस साइड से, जो भाइयों अच्छी ग्रिप्स के साथ जो है अपना टैमी बनवाई है भाइयों। ये टैमी जो है नॉर्मल कोई भी पाना जो है इतनी अंदर नहीं जा के लग पाता था, क्योंकि जो बोल्ट हैं वो टायर के काफ़ी अंदर हैं भाइयों, ठीक है जी। तो ज़्यादा अंदर होने की वजह से जो है वहाँ पर कोई पाना चाबी कुछ नहीं घूम पाता था। तो इस तरीके के भाइयों एक लंबा गुटका बोल देते हैं भाइयों इसे, तो यहाँ पर लग के जो है भाइयों वो टैमी लग जाती है, वो टैमी बाहर आ जाती है भाइयों, तो उससे टायर जल्दी खुल जाता है और अच्छे से टाइट भी हो जाता है। पहले जो मैंने ये टाइट कर दिए थे जब तो हल्के से ही करे थे, इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं चलाया ट्रैक्टर को। फिर टैमी बनवा के जो है भाइयों ट्रैक्टर अपना टायरों को फुल टाइट करा है। तो आज भाइयों फुल टायर जो है चेंज कर रहे हैं, आपको पूरा प्रोसेस दिखाएंगे। तो इस तरीके से लगा के जो है गुटके को देखो आप टायर के कितना बाहर आ गया, तो फोर्स जो है पूरी लग जाती है। और इस तरीके से देख लो भाइयों, ये अपना बोल्ट ढीले एक एक करके जो है भाइयों पहले बोल्ट ढीले कर लेंगे।
तो भाइयों फिर से जो है अपने वही सात पचास सोलह के टायर डालने, डाल रहे हैं और फिर से हमें ये प्लेट लगानी पड़ेगी। तो जल्दी भाइयों सात पचास सोलह के ही रिम चेंज करेंगे, ठीक है जी। जब वो टायर डालने होंगे तो अपना वो टायर डालिए, और जब सात पचास डाल सात सोलह डालने हैं तो तभी इस प्लेट की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है जी। तो भाइयों एक टायर फिट कर दिया, अब आप लोग चेक कर सकते हो इस साइड से ऐसी है और अपना देख लो। और भैया सात पचास सोलह के टायर्स में फिर बना दिए और अपना वही भाइयों प्लेट भी फिर से लगानी पड़ी। और आपको बोल्ट दिखाए थे पहले जो है, इतने बोल्ट बाहर थे, अब इतने बोल्ट ये अंदर रह गए। तो भाइयों ये भी एक थोड़ा सा नुकसान ही है। तो भाइयों ये जो अपनी प्रॉब्लम आई थी ये उन ट्रैक्टरों में थी जो अपना छत्तीस सौ डैश टू सुपर आए थे, जब छः पचास सोलह के टायरों के साथ आए थे जो, तो वही रिम थे उसी हिसाब के, और इनमें जो सात पचास सोलह डालने पड़े तो इस वजह से ये प्लेट लगानी पड़ी थी हमें। तो भैया आगे भी आपको पूरा दिखाते हैं दूसरा टायर चेंज करके भी। तो भाइयों टायर फिट कर दिए दोनों ही, आप देख लो। और इस साइड भी भाइयों प्लेट लगा दी हमने, जैसे कि मैंने आपको पहले भी दिखाया था। स्पेस देख लो भाइयों, जो अपने चौड़े टायर थे भाइयों उनमें स्पेस ज़्यादा था और इसमें स्पेस कम है, ठीक है जी। अब आप इनकी भी फ्रंट से लुक चेक कर लो। तो भाइयों अगर अपना खेती बाड़ी में काम के लिए तो भाइयों ये ही टायर बेस्ट हैं अपना, वैसे तो शौक़ के लिए कोई भी टायर डाल लो, बट काम के लिए यही बेस्ट है।